आरआरबी की तरफ से जो आरपीएफ की रिक्रूटमेंट की अभी नोटिफिकेशन आई है, इसमें अगर आप सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे जो है वो आप देखो कि आपके पास जो सर्टिफिकेट है वो EWS की 14 मई से पहले बनी होनी चाहिए। तो इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल में बात करूँगा कि आपका EWS का सर्टिफिकेट कहाँ से बना होना चाहिए, कैसे बना होना चाहिए और भी बहुत सारी जानकारी। So watch this video till end. तो देखो जो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये आपको मिल जाएगी ऑफिस सरकारी रिजल्ट से या फिर आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट से। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो last date of form filling है, closing date of submission of application, वो है चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस। और इसी में अगर आप नीचे आओगे तो आप देखोगे कि जो सेवेंथ नंबर यहाँ पे जो है वो six number five number point है कि crucial date for claim of S C S T O B C E W S E B C status. तो इसके लिए जो है वो आ, आपका age relaxation etcetera where not specified other will be the closing date of submission of online application. Means आपका जो सर्टिफिकेट है वो सभी last date of form filling से पहले बन जाना चाहिए। तो अभी जो नोटिफिकेशन आई है उसके अकॉर्डिंग तो जो last date of form filling है वो है फोर्टीन्थ मई, लेकिन हो सकता है अगर डेट एक्सटेंड हो तो ये क्लोजिंग डेट भी जो है वो आगे बढ़ जाएगा। तो अभी के हिसाब से अगर बात करें तो देखो आपका जो सर्टिफिकेट है वो इशूड होना चाहिए फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद, और ये जो है वो बना होना चाहिए फिफ्टींथ मई 2024 के पहले। तो इसके बारे में पूरी जात पूरी जो है वो जानकारी मैं आपको देता हूँ कि देखो ये जो आपका फॉर्मेट होता है, ये फॉर्मेट में दो यहाँ पे आपको ब्लैंक दिखाई देंगे, एक है वैलिड ईयर का और एक है यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर का। तो जो वैलिड ईयर है उसमें आपका जो है वो 2024 टू 2025 लिखा होगा, और जो फाइनेंशियल ईयर है यहाँ पे आपका 2023 टू 2024 लिखा होगा। ये वाली बात जो है वो मैं कह रहा हूँ कि फाइनेंशियल ईयर 2023 टू 2024 होगा और वैलिड ईयर 2024 टू 2025 होगा। ओके, अगर आपके पास पुराना सर्टिफिकेट है जो कि थर्टी फर्स्ट अप्रैल 2024 के पहले बना हुआ है तो आप जो है वो एक नया सर्टिफिकेट बनवा लो, ताकि जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। वरना क्या होगा कि जब आपकी अगर बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय अगर आपकी EWS certificate valid नहीं होती है तो फिर आपको UR के कैटेगरी में यहाँ पे रख दिया जाएगा। यहाँ पे आप देखोगे तो जनरल इंस्ट्रक्शंस में नीचे बहुत ही क्लियरली मेंशन सब कुछ कर दिया गया हुआ है, तो इसलिए आपको जो है वो कैटेगरी सर्टिफिकेट ये सब भी बनवा के रख लेने हैं। और एक बात कि आपको जो है वो अगर आप EWS category से बिलोंग करते हो तो आपको एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। ओके, सो मेक श्योर कि आपको जो है वो इस बात का ध्यान रखना है और आपके पास जो है वो valid OBC sorry EWS certificate होना चाहिए और वो सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पे होगा। ये जो फॉर्मेट है ये फॉर्मेट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आपको नहीं नहीं मालूम है कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है EWS का, तो उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी है, उसको आप देख लेना। थोड़ी सी बात इसके बारे में और करेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो तो आप जो है वो Acharya Prashant की वीडियोस जो है वो देख सकते हो, काफ़ी जो है वो आपको इंस्पायरिंग और मोटिवेटिंग लगेंगे, क्योंकि इनके जो थॉट्स हैं वो आपके लाइफ में बहुत ही during your course of preparation बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। तो आप जो है वो यूट्यूब पे सर्च करना Acharya Prashant on Students। और अगर आपको कैरियर इससे रिलेटेड इशूज़ है या फिर आप क्वेश्चन कुछ पूछना चाहते हो लाइफ रिलेटेड, तो आप तो भी जो है वो आप इनसे पूछ सकते हो। बैक टू our discussion, देखो यहाँ पे जो है वो जैसे अगर आप यहाँ पे आओगे, ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है तो इसमें जो है वो यहाँ पे आपको एनेक्सर ये सब कुछ भी लिखा हुआ है। तो एनेक्सर थ्री जो है वो EWS कैंडिडेट के लिए है और यही जो है वो एनेक्सर थ्री है। तो कुछ उससे ऐसा नहीं है कि एकदम एग्जैक्ट इसी फॉर्मेट में ही होना चाहिए। हाँ, आपका सर्टिफिकेट के अगर कॉन्टेंट्स जो है वो इससे मैच कर रहे हैं तो कोई भी इशू नहीं है। अब कई बार स्टूडेंट्स का ये भी डाउट होता है कि अगर सर्टिफिकेट हिंदी में बना रहेगा या इंग्लिश में बना रहेगा तो वैलिड है कि नहीं। तो हाँ, इंग्लिश हिंदी दोनों वैलिड रहता है, लेकिन अगर किसी अदर लैंग्वेज में है तो आप उसे इंग्लिश में जो है वो ट्रांसक्राइब करवा लेना। अब इसमें जो है वो देखो कि जो ये सभी डिटेल्स हैं ये सभी आपकी सेटिस्फाई होनी चाहिए, तभी जो है वो आप EWS के लिए एप्लीकेबल हो। अगर आपको नहीं मालूम है कि कैसे सर्टिफिकेट बनता है तो मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप उस वीडियो को देख लेना। ओके, अब यहाँ पे देखो कि एक बात और कि EWS के बारे में जो है वो यहाँ पे एग्जैक्ट डेट तो मेंशन नहीं है, लेकिन बस वो उन्होंने ये मेंशन किया हुआ है कि कब से पहले होना चाहिए। ओके, और कब के बाद का तो मेंशन नहीं किया गया हुआ है, लेकिन जब अगर आपका सर्टिफिकेट में ये मेंशन किया गया, यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है इसमें मेंशन किया गया हुआ है कि क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन, तो क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन में ऐसा होता है कि आप देखो जो सर्टिफिकेट है वो हर साल जो है वो फर्स्ट अप्रैल के बाद फाइनेंशियल ईयर बदल जाती है। तो यूजुअली यही देखा गया हुआ है ट्रेंड कि जब भी जो सर्टिफ जो फॉर्म रिलीज होती है जिस फाइनेंशियल ईयर में, उस फाइनेंशियल ईयर के एक साल पहले के बेसिस पे आपका सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होता है इन केस ऑफ EWS। इसलिए ये जो 2024 में जो नोटिफिकेशन आई है वो 2023 और 24 के आपके फाइनेंशियल ईयर यानी इनकम के बेसिस पे बनेगी। तो आप जो है वो इससे चौदह मई से पहले बनवाने की कोशिश करो, और किसी कारणवश अगर आप सर्टिफिकेट नहीं बनवा पाते हो टाइम पे तो भी आप जितना जल्दी हो सके बनवा लो। अगर आप ये वीडियो चौदह मई के बाद देख रहे हो तो उस केस में भी आपको अगर सर्टिफिकेट अभी तक आपने नहीं बनवाया है तो जितना जल्दी हो सके बनवा के रख लो, वरना बाद में जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, सो आई होप कि आपको जो जो भी मैक्सिमम क्वेरीज हो सकती है उसके रिगार्डिंग मैंने यहाँ पे बता दी। फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। बात करते हैं अब जो है वो आरपीएफ की मॉक टेस्ट की। तो देखो यहाँ पे जो है वो आपको enough number of mock test देखने को मिल जाता है। अराउंड जो है वो टू लाख स्टूडेंट्स यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं करंटली। तो टेस्टबुक ऐप से आप अपनी तैयारी कर सकते हो। इसमें जो है वो अराउंड 668 टोटल मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलता है। और वहीं अगर मैं बात करूँ तो देखो यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको अराउंड थ्री Railway के पीवाईक्यूज मिलते हैं और स्पेसिफिकली एसआई के लिए 20 पीवाईक्यू और उसके सॉल्यूशंस आप जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हो। तो आपके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप जो है वो टेक्स्ट बुक से अपनी तैयारी भी साइमल्टेनियसली शुरू कर दो। अब इसमें अगर बात करते हैं कि अगर आप इसका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हो तो उसकी प्राइसिंग की, तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो वन ईयर के लिए फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन रहती है और टू ईयर के लिए सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे दूंगा J B Y Y one six. इस कूपन कोड को आप अप्लाई कर दोगे J B Y Y one six तो आपको जो है वो flat ten to twenty percent का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो है वो, वो अप्लाई कूपन वाले ऑप्शन में जाना है और कूपन कोड अप्लाई कर दोगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगी। लेकिन ध्यान रखना कि आप जो है वो new email and mobile number से जो है वो लॉगिन करना, या फिर आप एक बार अप्लाई करके देखना और ये आपको ten to twenty percent discount मिल जाएगी। और और भी बता दूं कि अगर आप एसआई के अलावा और भी किसी एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हो, एसएससी, बैंकिंग या फिर किसी भी एग्जामिनेशंस की, तो उनकी भी तैयारी के लिए जो है वो आप मॉक टेस्ट यहाँ से लगा सकते हो और वो भी सेम प्राइस में।